Hello everyone, I am Sudesh Bansal. Welcome back to my YouTube channel English Mastermind. बच्चों, आज हम करेंगे क्लास एट्थ की English NCERT book It So Happened के लेसन सिक्स The Fight के क्वेश्चन आंसर। इसके क्वेश्चन आंसर करने से पहले बच्चों, आपकी जो आपको मैं इसकी समरी थोड़ी सी ब्रीफ में बता देती हूँ, सो that जो आपकी क्वेश्चन आंसर के रिगार्डिंग एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो सके। तो इसकी जो समरी है, इसकी जो स्टोरी हो इस प्रकार है कि रणजी नाम का एक लड़का होता है और वो एक फॉरेस्ट में जाता है। तो वहाँ पे उसको एक तालाब दिखाई देता है, पूल, और वो काफ़ी नीट और क्लीन है। तो जब वो वहाँ पे बैठा होता है, उसको देखता है, तो उसके उसको अपने जो राजपूताना डेजर्ट में रहता था वो वहाँ का उस जो तालाब है वो उसकी याद आ जाती है। और वहाँ का जो तालाब था काफ़ी डर्टी था, क्योंकि वहाँ पे जो एनिमल्स थे वो नहाते थे और जो लेडीज़ थी वो अपने कपड़े वगैरह वॉश करती थी। तो उसको देख के बड़ उसको ये वाला जो फॉरेस्ट में जो पूल है उसको देख के बड़ी खुशी होती है। वो सोचता है कि यहाँ पे मैं डेली आऊँगा और डेली स्विमिंग करूँगा। वो एक चट्टान पे बैठा ये सारी चीज़ें सोच रहा होता है कि तभी वहाँ पे एक लड़का आता है। वो कहता है कि तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो? तो वो कहता है कि मैं यहाँ पे स्विमिंग करने के लिए आया हूँ। तो लड़का कहता है कि मैं वॉरियर हूँ और ये तालाब है, ये पूल मेरा है, यहाँ पे तुम तैर नहीं सकते हो, ना ही स्विमिंग कर सकते हो, कुछ नहीं कर सकते हो, तुम यहाँ से चुपचाप चले जाओ। लेकिन जो रणजी है वो भी कहता है कि नहीं, मैं भी फ़ाइटर हूँ, अगर तुम वॉरियर हो तो मैं फ़ाइटर हूँ, मैं भी डर के नहीं भागूँगा। तो जो लड़का है, दूसरा लड़का, उसका नाम सूरज होता है, वो उसको कहता है कि अगर तुम यहाँ से नहीं जाओगे तो मैं तुम्हें पीट दूँगा। लेकिन वो जो रणजी है वो डरता नहीं है और उसके चैलेंज को स्वीकार एक्सेप्ट कर लेता है। फिर दोनों में इस तरह लड़ाई होती है, लड़ते लड़ते दोनों पूल में चले जाते हैं और पानी के अंदर भी दोनों फाइटिंग करते रहते हैं। काफ़ी देर तक फाइटिंग करने के बाद दोनों थक जाते हैं, टायर्ड फील करते हैं और दोनों ये कहते हैं कि चलो अब जो सूर जो बड़े वाला लड़का है सूरज, वो थोड़ा सा हेल्दी होता है और उसको काफ़ी वो मारता भी है, पीटता भी है। तो थक तो दोनों ही जाते हैं, लेकिन सूरज कहता है कि चलो अब जो ये लड़ाई हम इसे कंटिन्यू करेंगे, लेकिन कल करेंगे, अब हम घर चलते हैं। इस तरह दोनों घर चले जाते हैं और रणजी जब घर आता है तो उसके फेस पे और उसके हैंड्स पे काफ़ी मार्क्स होते हैं पिटाई के, और जो कट मार्क्स होते हैं उनको छिपाने की कोशिश करता है, लेकिन छिप नहीं पाते क्योंकि बहुत सारे मार्क्स लगे हैं। तो इस तरह नेक्स्ट डे आ जाता है और जब वो मार्केट के लिए जाते हैं दोनों, तो जो रणजी है वो उसको देखता है कि सूरज भी इधर ही आ रहा है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो सोचता है कि मैं इसको इग्नोर कर दूँ, इसको देखूँ ही नहीं और किसी दूसरी तरफ देखना देखने लगा। लेकिन फिर साथ में दूसरी बार उसे उसी टाइम आइडिया आता है कि नहीं, और उसके हाथ में जब वो लेमनेड पी रहा होता है तो वो कहता सोचता है कि मैं इसके मुंह पे दे मारूँ, लेकिन वो ऐसा नहीं करता। और फिर दोनों इस तरह पूल में चले जाते हैं और दोनों ही मतलब ये सोचते हैं कि लड़ाई कौन सा फाइट कौन से कौन से वाला पहले शुरू करे। तो इस तरह चलती रहती है और जो रणजी है फिर वो स्विमिंग करने लग जाता है और उसमें गोते लगाता है। तो जो सूरज है वो देख के काफ़ी सरप्राइज होता है कि वो बहुत अच्छा गोताखोर है। तो उससे कहता है कि तुम इतनी अच्छी डाइविंग कैसे करते हो? तो वो कहता है कि ये बहुत ईजी है, मैं तुम्हें सिखा सकता हूँ। और इतना कहते कहते वो उसके मतलब पानी में से, पानी के नीचे से तैर करके स्विमिंग करके वो उसके बिल्कुल पास आ जाता है और उसको घेर लेता है। ये देख के सूरज और भी सरप्राइज होता है और कहता है कि तुम मुझे सिखा सकते हो, अगर तुम मुझे अच्छे से स्विमिंग और पानी के नीचे ये सिखा दो कि पानी के नीचे स्विमिंग करना सिखा दोगे तो मैं तुम्हें पीटूँगा नहीं। और उसका भी जो रणजी है उसका भी माइंड डाइवर्ट हो जाता है। इस तरह उसको भी मतलब खुशी होती है जब उसकी कोई स्विमिंग की प्रेज़ करता है, अप्रिशिएट करता है। और साथ में जो सूरज है उसको ये भी कहता है कि मैं अच्छा मतलब रेसलर हूँ, यदि तुम चाहो तो मैं तुम्हें रेसलिंग सिखा सकता हूँ। तो जो रणजी है उसको ये आइडिया पसंद आता है। तो इस तरह ये मतलब एक थीम मिलता है स्टोरी से कि इस तरह जो उनका फाइट का जो पर्पज़ बन चुका था वो एक अच्छे पर्पज़ में चेंज हो जाता है। दोनों ही मतलब अब ये सोचते हैं कि हम मिल के अब किसी ऐसी चीज़ के लिए लड़ेंगे जो अच्छी हो, मतलब कुछ सीखने के लिए लड़ेंगे। तो वो उसको स्विमिंग करने के लिए एनकरेज करता है और जो रणजी है वो उससे रेसलिंग सीखना चाहता है। तो इस तरह दोनों की जो फाइटिंग है वो कैंसिल हो जाती है और फिर एक अच्छे पर्पज़ के लिए फिर वो फाइट करते हैं, मतलब जीवन में कुछ पाने के लिए फाइट करते हैं फिर वो। तो ये थी इसकी summary. Now we will discuss the question answer. तो ये बच्चों आपका कॉम्प्रिहेंशन चेक फर्स्ट है। पहले मैं आपको इसके क्वेश्चन बता देती हूँ क्योंकि क्वेश्चन मैंने राइट नहीं किया है, ये आपको ऐसे मैंने बुक में से समझा रही हूँ मैं आपको। In what way is the forest pool different from the one which Ranji knew in the Rajputana desert? ये जो फॉरेस्ट वाला पुल है वो किस तरीके से डिफरेंट है जो कि रणजी जानता था कहाँ पे, राजपुताना डेजर्ट में जो तालाब, जिस तालाब के बारे में जानता था, जैसा उसने देखा था, उससे ये फॉरेस्ट वाला पुल कैसे डिफरेंट है। सेकंड क्वेश्चन है, the other boy asked Ranji to explain himself. जो दूसरा बच्चा था सूरज, कौन है दूसरा, एक रणजी और दूसरा जो लड़का वो सूरज है। वो रणजी से कहता है कि अपने आप को एक्सप्लेन करो। फर्स्ट है इसमें, what did he expect Ranji to say, वो रणजी से क्या एक्सपेक्ट करता है कि वो क्या कहेगा। Second, was he in your opinion right और wrong to ask this question. आपके विचार में जब वो उससे कुछ पूछ रहा है कि और कहता है कि तुम यहाँ पे नहीं आ सकते हो, तो क्या वो राइट है रॉन्ग है। Question three, between Ranji and other boy who is trying to start a quarrel. Ranji और जो अदर बॉय था सूरज, उनमें से कौन लड़ाई करने की, क्वेरल होता है बच्चों लड़ाई, कौन लड़ाई की कोशिश कर रहा है। Give a reason for your answer, और आपको आपके आंसर के कारण भी बताने हैं कि कौन फाइटिंग शुरू कर रहा है। क्वेश्चन फोर है, then we will have to continue the fight said the other. और जो दूसरा लड़का था सूरज, उसने कहा कि ठीक है हम अपनी फाइट को कंटिन्यू रखेंगे। फर्स्ट पार्ट है इसका, what made him say that, कौन सी ऐसी चीज़ थी जिसने उसको ऐसा करने के लिए मजबूर, मेड होता है बच्चों मजबूर करना, उसको मजबूर किया। सेकंड है, did the fight continue, if not why not, क्या जो फाइट थी वो कंटिन्यू हुई नेक्स्ट डे, यदि नहीं तो क्यों नहीं।
तो ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर है। The pool in the forest is clean and cold while the one in the Rajputana desert was muddy and sticky. जो यहाँ पे जो फॉरेस्ट में जो पूल था वो क्लीन और कोल्ड था, जबकि जो राजपुताना डेजर्ट में था वो काफ़ी कीचड़ वाला और स्टिकी था, मडी और स्टिकी था। तो बच्चों आप पीछे से क्वेश्चन राइट करके यहाँ से आंसर देख सकते हो और क्वेश्चन आप अपनी बुक से भी देख सकते हो। क्वेश्चन सेकंड है कि उसने उससे क्या एक्सपेक्ट किया। उसका फर्स्ट पार्ट का आंसर है the other boy expected Ranji to say sorry. वो ये एक्सपेक्ट कर रहा था कि रंजी सॉरी कहे, और आगे अगर आप ऐड करना चाहो तो ऐसे भी लिख सकते हो, the other boy expected Ranji to say sorry and leave the forest immediately. वो चाहता था कि यहाँ से सॉरी कह के वो जल्दी से चला जाए। सेकंड है, क्या वो सही था ऐसा करके जब उसको बोल रहा था। No I think he was not right to ask this question. नहीं, वो सही नहीं था जब वो ऐसा क्वेश्चन उससे पूछ रहा था। The pool was the pool was common property, क्योंकि जो पूल था, तालाब था, वो एक कॉमन प्रॉपर्टी था, उसकी कोई प्राइवेट प्रॉपर्टी नहीं था वो। क्वेश्चन थ्री का जो आंसर है कि लड़ाई किसने स्टार्ट की, लड़ाई कौन करना चाहता था, तो it is Suraj who starts the quarrel. ये सूरज था जो लड़ाई को स्टार्ट करता है। He ask Ranji to leave the pool. वो रंजी को कहता है कि पूल छोड़ के चले जाओ। He also threatens to beat him. Threatens होता है बच्चों धमकी देना, वो उसको पीटने की धमकी भी देता है कि मैं तुम्हारी पिटाई कर सकता हूँ। क्वेश्चन फोर, उसने जो वर्ड्स कहे थे, फर्स्ट का आंसर है Suraj spoke the above words, कि वो कहता है कि लड़ाई को हम कल कंटिन्यू कंटिन्यू रखेंगे। तो किस चीज़ ने मजबूर किया था उसको? Suraj spoke the above words because he was tired. उसने ऐसा इसलिए कहा क्योंकि वो थक चुका था। But he didn't want to forgive Ranji who refuse to accept defeat. लेकिन साथ में वो रंजी को माफ़ भी नहीं करना चाहता था जिसने उसकी, जिस डिफीट होता हार, रिफ्यूज होता है इनकार करना, एक्सेप्ट होता है स्वीकार करना, जिसने हार मानने से इनकार कर दिया था, हार को स्वीकार करने से इनकार कर दिया था, उसको भी वो माफ़ नहीं करना चाहता था और थक भी गया था। तो दोनों ही चीज़ों से बचने के लिए उसने कहा so he postpone the fight for the next day. इसलिए उसने जो लड़ाई थी वो नेक्स्ट डे के लिए पोस्टपोन कर दी। और जो इसका सेकंड पार्ट है कि जो फाइट थी वो कंटिन्यू हुई या नहीं हुई, यदि नहीं हुई तो क्यों नहीं हुई। No the fight didn't continue the next day. नहीं, जो फाइट थी वो नेक्स्ट डे कंटिन्यू नहीं हुई। Both Suraj and Ranji realise that they could be helpful for each other. दोनों ने ये रियलाइज़ किया कि दोनों ही एक दूसरे के हेल्पफुल हो सकते हैं। Suraj asked Ranji to teach him to dive and swim under the water. Suraj ने रंजी से कहा कि वो उसको पानी के नीचे से तैरना और गोते लगाना सिखा दे। Ranji agreed to become a wrestler with the help of Suraj. और रंजी भी सूरज की हेल्प से एक रेसलर बनने के लिए तैयार हो गया, सहमत हो गया। तो ये थे हमारे पेज नंबर फिफ्टी थ्री के क्वेश्चन आंसर। तो मैं एक बार आपको जो इससे पीछे वाला पेज है उसके भी आपको क्वेश्चन एक्सप्लेन कर देती हूँ।
What is it that Ranji finds difficult to explain at home? क्या चीज़ थी जिसको वो घर पे एक्सप्लेन नहीं कर पाता, उसको घर पे एक्सप्लेन करने में मुश्किल होती है। सेकंड, फिर सेकंड क्वेश्चन है, Ranji sees this his adversary in the bazaar. Ranji adversary होता है बच्चों, जो उसका विरोधी है, उसको वो बाजार में देखता है। इसके दो पार्ट हैं। फर्स्ट पार्ट है what does he wish to do, तो पहले उसको देख के उसकी क्या इच्छा हुई कि क्या करे। सेकंड पार्ट है what does he actually do and why, वास्तव में क्या करता है और क्यों। थर्ड क्वेश्चन है Ranji is not at all eager for a second fight, जो रणजी है वो दोबारा फाइट करने के लिए उत्सुक नहीं है। Why does he go back to the pool then, लेकिन उसके बावजूद भी वो पुल पे क्यों जाता है। और जो फोर्थ क्वेश्चन है who was the better swimmer, how do you know it, सबसे जो दोनों में है वो बेटर स्विमर कौन है, तैराक अच्छा कौन है और आप कैसे जानते हो, कैसे बता सकते हो। Question five, what surprises the warrior, जो वॉरियर था उसको कौन सी चीज़ हैरान कर देती है। सिक्स है now that they are at the pool why didn't they continue the fight, दोनों या पूल में है, तालाब में हैं, लेकिन फिर भी जो फाइट है उसको कंटिन्यू नहीं करते हैं, क्यों। सेवन है Ranji's superiority over the other boys obvious in the following. Superiority होता है उसकी जो प्रधानता थी, मतलब वो सुपीरियर था उससे, ये जो लाइंस हैं उससे ऑब्वियस मतलब क्लियर होती है, उससे पता चलती है कौन कौन से word. Physical strength, physical strength में ज़्यादा सुपीरियर है, पता है हमें नहीं है क्योंकि वो तो बहुत हेल्दी था जो सूरज था, और ये थोड़ा सा वीक था, बोना पड़ता था उससे। Good diving, yes good diving तो थी। His being a fighter, fighter नहीं था, नहीं था। Sense of humour, swimming under water, making a good point, willingness to help, तो किस चीज़ में ज़्यादा पड़ता है आगे मैंने सारा आंसर में आपको दिया है। अंडरलाइन द रिलेवेंट फ्रेजेज, इनमें से जो फ्रेजेस रिलेवेंट हैं, जो तर्क संगत हैं, जो रणजी के संदर्भ में सही हैं, उनको हमें अंडरलाइन करना, मतलब उनको हम अलग से करके आंसर में राइट कर देंगे। Question eight, what according to you makes the two adversaries turn into good friends, आपके अकॉर्डिंग कौन सी ऐसी चीज़ें थी जो एडवर्सरीज होता है बच्चों विरोधी, जिससे दो जो विरोधी थे वो अच्छे फ्रेंड्स बन जाते हैं। In a matter of minutes, कुछ ही मिनट्स में। Explain it as you have understood it, आपको जैसे समझ में आए आप वैसे एक्सप्लेन कीजिए। तो अब इनके आंसर हम डिस्कस करेंगे। तो जो हमारा पेज नंबर कॉम्प्रिहेंशन चेक जो पेज नंबर 53 पे उसके आंसर हम अब कर रहे हैं। क्वेश्चन फर्स्ट है कि वो घर में क्या एक्सप्लेन करना डिफिकल्ट हो रहा था। Ranji had several cuts and marks on his face and arms. Ranji के फेस और जो है आर्म्स थी भुजाएँ थी उन पर काफ़ी सारे कट्स और मार्क्स लग गए थे, वो जब उसे मार रहा था, पीट रहा था। तो he finds it difficult to explain the causes of these injuries at home.
और वो उसको ये डिफ़िकल्ट लगता है कि घर पे ये जो इंजरीज हुई, जो ये मतलब जख्म हुए उसको, उनको कैसे एक्सप्लेन करूँ, उनके कारण को वो कैसे बताए। क्योंकि अगर घर पे कहेगा, वो घर पे किसी को ये कहेगा कि वो लड़कियाँ है तो घर वाले उसको और डांटेंगे, इसलिए उनको हाइड करने की कोशिश कर रहा था वो। Answer second, at first Ranji, Ranji की उसको देख के क्या इच्छा हुई सूरज को देख के, तो उसका क्या आंसर है, at first Ranji wished to turn away. Ranji की पहले पहले तो ये इच्छा हुई कि वो दूसरी तरफ देखे, मतलब दूसरी तरफ घूम जाए। His second thought was to hit his enemy with the lemonade bottle. और दोबारा उसकी ये इच्छा हुई कि जो उसके पास लेमनेड की जो बोतल थी उसको वो उसके एनिमी होता है दुश्मन, उसके दुश्मन के ऊपर फेंक के मारे। और जो सेकंड है, क्या उसने एक्चुअली में क्या किया, रियल में क्या किया, he actually stands his ground and scowls at the other boy. और जो रियल है, रियलिटी में उसने ऐसा नहीं किया, उसके ऊपर जो लेमनेड बोतल थी वो फेंक के नहीं मारी, एक्चुअल में वो ज़मीन पे खड़ा हो गया। स्कॉल्स होता है बच्चों घूर के देखना, और अपने जो दूसरा बॉय था, अदर बॉय किसको कह रहे हैं हम इस पूरी स्टोरी में, सूरज को, और जो सूरज था उसको वो घूर के देखता है। थर्ड क्वेश्चन हमारा, third answer, Ranji was not eager for a second fight. जो क्वेश्चन था कि क्या वो फाइट के लिए ईगर था, लेकिन फिर भी वो पूल पे गया क्यों? तो Ranji was not eager for a second fight, वो सेकंड फाइट के लिए उत्सुक नहीं था। But he still went back to the pool, लेकिन फिर भी वो पूल पे गया because he didn't, बच्चों ये because के बाद ही आएगा, because he didn't want to accept defeat. Defeat होता हार, पराजय, क्योंकि वो पराजय स्वीकार नहीं करना चाहता था। If he surrendered he would be beaten forever. उसने सोचा कि सरेंडर होता है आत्मसमर्पण करना, यदि आज उसने सरेंडर कर दिया तो वो उसको फॉर एवर होता हमेशा के लिए, वो हमेशा के लिए पिटता रहेगा, हमेशा के लिए पीटा जाएगा। तो इसके, इसलिए वो लड़ाई की इच्छा न होते हुए भी वो पूल पर जाता है। और जो क्वेश्चन फोर है कि दोनों में बेटर स्विमर कौन था? Undoubtedly Ranji was the better swimmer. निसंदेह जो बेटर स्विमर था वो रणजी था। We know it, हमें कैसे पता है, पूछा ना हमसे कि आप कैसे जानते हैं। We know it when he dived for long time into the water. हमें तब पता है, तब पता चलता है जब वो काफ़ी लंबे टाइम तक उसने डाइव की, मतलब गोता लगाया। And Suraj asked him to teach him, और सूरज भी मतलब इतना सरप्राइज हुआ, इतना इम्प्रेस हुआ कि उसने कहा कि उसको भी वो ये कला सिखा दे। Answer five, Ranji execute another perfect dive. Swimming under water he circles Suraj and comes upon him from behind. कि सूरज था वो सरप्राइज कैसे हुआ, तो जो रणजी था उसने अपनी जो अनदर डाइव थी, दूसरी जो डुबकी थी वो भी पूरे अच्छे से लगाई, और फिर स्विमिंग अंडर वाटर, पानी के नीचे से तैरता हुआ ही सर्कल्स सूरज, उसने सूरज के चारों ओर सर्कल्स बनाया। And comes upon him from behind, और उसके आगे आके खड़ा हो गया वो पीछे से। This made Suraj surprise, और ये जो चीज़ें थी उसने सूरज को हैरान कर दिया। Answer second six, at the pool they forgot to continue the fight.
पूल पे वो दोनों फाइट करना भूल गए। Their interest shifts to swimming and wrestling. जो उनका इंटरेस्ट था किसमें शिफ्ट हो गया, वो स्विमिंग और रेसलिंग में। एक स्विमिंग सीखना चाहता है और दूसरा रेसलिंग सीखना चाहता है। आंसर सेवन। और जो हमसे पूछा गया था ना कि वो किन किन चीज़ों में से सुपीरियर था, तो गुड डाइविंग थी। दूसरा स्विमिंग अंडर वाटर, पानी के नीचे वो अच्छा तैर सकता था। विलिंगनेस टू हेल्प, हेल्पफुल भी था, वो दूसरों की हेल्प करने की इच्छा रखता था। एंड सेंस ऑफ ह्यूमर, उसके अंदर ह्यूमर की मजाक वाली सेंस भी थी। Answer eight, both Ranji and Suraj became friends. ये पूछा गया था ना कि वो कुछ ही मिनट्स में फ्रेंड कैसे बन जाते हैं। Both Suraj, Ranji and Suraj became friends in a few minutes due to many reasons. कई कारण थे कि वो कुछ ही मिनट्स में फ्रेंड बन गए, इसके कई रीजन्स थे। Both needed each other help, दोनों को ही एक दूसरे की हेल्प की, गाइडेंस की और सपोर्ट की ज़रूरत थी। Suraj wanted to learn diving from Ranji. जो सूरज था वो रंजी से डाइविंग सीख, गोताखोरी सीखना चाहता था। While Ranji like the idea of becoming a wrestler with Suraj help, जबकि जो रंजी था उसको सूरज की हेल्प से एक अच्छा रेसलर बनने का जो आइडिया था वो पसंद आया। तो बच्चों ये थे हमारे इस लेसन की समरी और Question/Answer। आपको वीडियो कैसी लगी? यदि अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks a lot.